बच्चों welcome to video lecture number ten. Video lecture number ten में क्या है, हमने जो सेकंड पार्ट छोड़ा था ना, इसे सॉल्व करेंगे। इसमें क्या है, ये भी साफ साफ देखने में हमें क्या पता चल रहा है कि ये जो है हमारा वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में है। तो ये वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, वेरिएबल सेपरेट कर लेंगे। ये क्या हो जाएगा, three e to the power two x plus three e to the power four x upon e to the power x plus e to the power minus x और डी एक्स, ऐसे लिख लिया, ठीक है ना। इसके बाद क्या करेंगे, अब इसके बाद वेरिएबल सेपरेट हो गया, लेफ्ट हैंड साइड में क्या हो गया, वाई हो गया, राइट हैंड साइड में क्या हो गया, एक्स हो गया। इसके बाद हम लोग दोनों साइड इंटीग्रेट कर देंगे और यहाँ पे क्या हो जाएगा, three e to the power two x plus three e to the power four x upon e to the power x plus e to the power minus x d x, ऐसे लिख लिया। अब ये तो हमारा क्वेश्चन किसमें कन्वर्ट हो गया, इंटीग्रल में कन्वर्ट हो गया। अब इंटीग्रल में कन्वर्ट हो गया तो इसे तो हम सॉल्व कर सकते हैं। सॉल्व कैसे करेंगे, अब ये तो इंटीग्रल का क्वेश्चन हो गया ना, तो यहाँ से हमने लिखा डी वाई। अब क्या कर सकते हैं हम लोग इसमें ना, तुम इसके न्यूमरेटर में three e to the power two x common ले लो, तो क्या बचेगा, one plus e to the power two x upon, ये हो जाएगा e to the power x plus e to the power minus x d x, ठीक है। अब क्या कर सकते हो, अब तुम इसको ऐसे देखो, three e to the power two x और यहाँ पे क्या हमारे पास one plus e to the power two x upon e to the power x, e to the power minus x को लिख सकते हो e to the one upon e to the power x d x, ऐसे लिख लिया हमने। तो यहाँ से ये इंटीग्रल क्या हो जाएगा, ये तो वाई हो गया और यहाँ से थ्री को कॉमन ले लिया, थ्री कांस्टेंट है बाहर कर दिया, टू एक्स और ये हो गया one plus e to the power two x, LCM लिया डिनोमिनेटर में, तो e to the power two x plus one upon e to the power two x d x, तो क्या हो जाएगा e to the power two x one plus e to the power two x upon e to the power, ये क्या हो जाएगा, इसको तुम ऐसे लिख सकते हो ना, E to the power two x, नहीं यहाँ पे एक मिस्टेक हो गई ना, जब हमने एलसीएम लिया तो e to the power x होगा ना, जब एलसीएम लिया तो यहाँ पे क्या मिलेगा हमें, e to the power x, तो ये क्या हो जाएगा, e to the power x upon one plus e to the power two x और डी एक्स, ये और ये कैंसिल हो गया, तो हमें क्या मिला, y is equals to three e to the power three x d x, e to the power two x और e to the power x, power add हो जाएगा तो थ्री एक्स डी एक्स। अब ये तो बहुत सिंपल हो गया, थ्री एक्स का इंटीग्रल क्या होगा, e to the power three x upon three plus का सी, तो ये थ्री भी कैंसिल हो गया, तो ये आ गया हमारा y is equals to e to the power three x plus c, which is the required solution. या तो तुम इसको सॉल्यूशन बोल लो, या तो तुम इसको फैमिली ऑफ कर्व बोलो, कुछ भी बोल लो, यही हमारा आंसर हो गया। जहाँ पे सी क्या हमारा बिलोंग्स टू आर, सी हमारा क्या रियल नंबर है, ठीक है ना। ठीक है बच्चों, यहाँ पे हमने क्या कर लिया, जो हमने अभी तक क्या कर रहे थे, ये जो फर्स्ट टाइप का जो हमारा DIFFERENTIAL EQUATION था ना, DIFFERENTIAL EQUATION of the form, ये d y by d x is equals to f of x, same type है ये भी, डी, यहाँ पे d y by d x is equals to f of x था, यहाँ पे क्या है d y by d x is equals to f of y. तो एक दो कर लेते हैं क्वेश्चन, उसके बाद फिर नेक्स्ट फॉर्म में हम लोग आगे बढ़ेंगे। ये सारे फॉर्म क्या है, ये सारे फॉर्म वेरिएबल सेपरेबल है, कुछ भी नहीं है ऐसा इसमें। ये जो है हमारा जो भी फॉर्म अभी बताया जा रहा है ये वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म है। क्या है हमारे पास, DIFFERENTIAL EQUATION, DIFFERENTIAL EQUATION of the type dy by dx is equals to f of y. Same जो अभी हमने काम किया है ना फर्स्ट टाइप में, सेम काम इसमें करना है। तो एक दो क्वेश्चंस करते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट फॉर्म में। इसमें क्या करना क्या है, इसमें हमें यहाँ पे गिवन है ना dy by d x is equals to f of y, तो इसमें हम लोग क्या लिख सकते हैं, d y upon f of y is equals to d x. उसके बाद फिर हम लोग इंटीग्रेट कर देंगे दोनों side, d y upon f of y is equals to d x. तो यहाँ से क्या होगा, डी एक्स ये हो जाएगा एक्स, और एक्स इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, integral d y upon f of y. ये क्या हो जाएगा, फंक्शन इन वाई आ जाएगा, प्लस सी हो जाएगा, तो हो गया सॉल्यूशन आ गया। मान लो कि इसका इंटीग्रल हो जाएगा f of y plus c, तो हमें क्या मिलेगा, x is equals to f of y plus c. यही हमारा रिक्वायर्ड DIFFERENTIAL EQUATION हो जाएगा, या sorry required family of curve या solution of the DIFFERENTIAL EQUATION। ठीक है, एक दो क्वेश्चंस करते हैं इस पे हम लोग, जैसे एक दो इजी क्वेश्चन करते हैं। Solve first part, dy by dx is equals to 1 upon y square plus sine y। ठीक है, second part, dy by dx is equals to sec y। ये तो बहुत इजी क्वेश्चन हो गया। चलो एक दो क्वेश्चन कर लेते हैं। सॉल्यूशन फर्स्ट पार्ट का क्या हमारे पास, dy by dx is equals to 1 upon y square plus sine y। ये किस फॉर्म का है, ये है ना dy by dx, और राइट हैंड साइड में जो फंक्शन है वो एफ ऑफ वाई है, इस फॉर्म का है। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, यहाँ से हमें मिलेगा, हम लोग क्रॉस करते हैं, क्या मिलेगा, y square plus sine y into d y is equals to d x. फिर क्या करेंगे, दोनों साइड इंटीग्रेट करेंगे, तो ये हो जाएगा y square sine y d y is equals to integral of d x. तो वाई स्क्वायर का इंटीग्रल क्या होगा, y cube upon three, sine y का इंटीग्रल क्या होगा, कॉस वाई, और यहाँ क्या होगा, एक्स। कहीं भी दोनों साइड, लेफ्ट हैंड साइड या राइट हैंड साइड, कहीं भी तुम सी ऐड कर दो, तो ये हो गया हमारा आंसर। ठीक है ना। सॉल्यूशन सेकेंड पार्ट क्या हमारे पास, d y by d x is equals to sec y. तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, d y upon sec y कर लिया हमने, is equals to d x. तो ये तो बहुत इजी हो गया। इंटीग्रेट करेंगे और ये वन अपॉन ये सेक वाई को लिख सकते हैं cos y into d y is equals to integral of d x. Cos y का क्या होगा, साइन वाई। कहीं भी तुम डी एक्स का इंटीग्रल क्या होगा, एक्स, कहीं भी एक जगह सी ऐड कर दो, ये आंसर हो जाएगा। तो ये आंसर हो गया, ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। बच्चों क्वेश्चन नंबर टू में आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में क्या है, question number two, solve the initial value problem.
dy by dx plus two y square is equals to zero, where y one is equals to one and find the corresponding find the corresponding solution curve. ठीक है ना। क्या करेंगे, क्या बोल रहा है इस क्वेश्चन में? बोला है solve the initial value problem. Initial value problem हमें फाइंड आउट करना है। मतलब क्या है कि ये इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम का ये मतलब है कि ये जो हमारे पास DIFFERENTIAL EQUATION है ना, इसका हमें जनरल सॉल्यूशन नहीं चाहिए, इसका हमें पार्टिकुलर सॉल्यूशन चाहिए। जैसे अभी हमने ये क्वेश्चन किया तो ये जो हमने सॉल्यूशन दिया ये क्या है हमारा, ये जनरल सॉल्यूशन है ना। यहाँ पे तो हमने जो भी क्वेश्चन किया, ये जो भी सॉल्यूशन दिया वो किसके टर्म में दिया, सी के टर्म में दिया ना। तो ये तो जनरल सॉल्यूशन है इस DIFFERENTIAL EQUATION का, d y by d x is equals to sec y का जनरल सॉल्यूशन है। यहाँ पे हमें क्या चाहिए, पार्टिकुलर सॉल्यूशन चाहिए इस DIFFERENTIAL EQUATION का। तो कोई बात नहीं। और यहाँ पे पार्टिकुलर सॉल्यूशन निकालने के लिए पार्टिकुलर सॉल्यूशन का क्या मतलब है कि सी का कोई पर्टिकुलर वैल्यू आएगा, तो सी का वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए ये हमारे पास रिलेशनशिप दे रखा है, y of one is equals to one. अब देखो ध्यान से, हमारे पास क्या दे रखा है DIFFERENTIAL EQUATION, d y by d x plus two y square is equals to zero. तो यहाँ से हमें क्या मिल गया, d y by d x is equals to minus two y square. इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, minus one upon two y square into d y is equals to d x. अब दोनों साइड हमने ना इंटीग्रेट कर दिया, दोनों साइड हमने इंटीग्रेट कर दिया, तो minus one upon two y square d y d x. तो यहाँ से हमें क्या मिल गया, माइनस वन अपॉन टू, और ये क्या हो गया, one upon y square into d y is equals to integral of d x minus one upon two, ये क्या हो जाएगा, वाई पे power minus two d y is equals to integral of d x minus one upon two. Y पे पावर माइनस टू का इंटीग्रल क्या होगा, वाई पे power minus two plus one upon minus two plus one, one का इंटीग्रल क्या होगा, एक्स प्लस का सी डाल दिया हमने। तो हमें क्या मिला, minus one upon two y पे power minus one upon minus one is equals to x plus c. ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया, तो यहाँ हमें क्या मिला, one upon two y is equals to x plus c. ये बच्चों जो मिला हमें, ये तो इसका क्या मिला, ये तो इसका हमें जनरल सॉल्यूशन मिला, बट हमें क्या बोला है, पार्टिकुलर सॉल्यूशन चाहिए। पार्टिकुलर सॉल्यूशन चाहिए तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, उसके लिए ये जो रिलेशन दे रखा है, ये रिलेशन, ठीक है, क्या दे रखा है, y one is equals to one. इसका मतलब क्या है कि जब तुम x का वैल्यू वन डालोगे ना, then y का वैल्यू भी वन होगा, ये मतलब है। तो इस रिलेशन में x की जगह वन, y की जगह वन डालोगे तो फिर हमें c का वैल्यू मिल जाएगा, ये जो c है ना इसका वैल्यू मिल जाएगा। फिर c का वैल्यू यहाँ सब्स्टिट्यूट कर दोगे तो हमें क्या मिल जाएगा, पार्टिकुलर सॉल्यूशन। तो बस हो गया। Y की जगह क्या डालो, वन डालो, और x की जगह क्या डालो, वन प्लस सी। तो यहाँ से हमें c का वैल्यू क्या मिलेगा, one by two minus one, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस वन बाई टू। तो हमारे पास यहाँ से क्या मिल जाएगा, one upon two y is equals to x, और सी की जगह क्या डालेंगे, माइनस वन अपॉन टू। तो ये हो गया इसका, ये हमारा आंसर हो गया, ये इसका क्या हो गया, जनरल सॉल्यूशन हो गया, जनरल कह रहा हूँ पर्टिकुलर सॉल्यूशन हो गया। चाहो तो तुम इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड, तो क्या हो जाएगा, one upon two is equals to two x minus one, reciprocal ले लो तो y is equals to क्या हो जाएगा, one upon two x minus one. तो ये क्या हो गया हमारा, ये हमारा बच्चों हो गया पार्टिकुलर नहीं, ये हमारा sorry particular solution, general solution नहीं हुआ ये, ये हमारा पार्टिकुलर सॉल्यूशन हो गया, यही हमसे पूछ रहा था, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सेकंड टाइप भी हो गया differential equation of the type. अब आते थर्ड टाइप। थर्ड टाइप क्या हमारा वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म। ये भी जो अभी तक जो कर रहे थे ये भी हमारा वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म ही था, वेरिएबल वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में आते हैं। वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में कोई थ्योरी तो है नहीं, वेरिएबल को सेपरेट करो उसके बाद इंटीग्रेट करो, आंसर आ जाएगा। तो थ्योरी के नाम पे तो कुछ है नहीं, एक दो क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। Question one solve, first part में क्या है, sec square x into tan y dx plus sec square y into tan x E to the power x root under one minus y square d x plus y upon x d y is equals to zero. बच्चों ये जो पहला क्वेश्चन है ना, फर्स्ट पार्ट जो है, ये एनसीईआरटी का है, ठीक है ना। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, इसका सॉल्यूशन क्या होगा? ये दोनों वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म का है। हमारे पास क्या है, secant square x tan y, tan y d x plus secant square y tan x d y is equals to zero. ऐसे दे रखा है ना, यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है कि वेरिएबल सेपरेट हो जाएगा। कैसे वेरिएबल सेपरेट होगा? पहले टर्म को तुम लेफ्ट हैंड साइड में ही छोड़ दो, टेन वाई डी एक्स को, दूसरे टर्म को तुम राइट हैंड साइड में ले जाओ, तो ये क्या हो जाएगा, secant square y tan x d tan x into d y. अब क्या करो, ये डी एक्स है ना इधर, तो एक्स वाले टर्म, ये जो टेन एक्स है इसको लेफ्ट हैंड साइड में ले आओ, ठीक है। टेन एक्स को क्या करो, तुम लेफ्ट हैंड साइड में ले आओ, और यहाँ पे डी वाई है ना, तो यहाँ पे जो टेन वाई है इसको तुम राइट हैंड साइड में ले आओ। ऐसा करोगे तो वेरिएबल सेपरेट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया कि सेकेंट स्क्वायर एक्स और ये जो टेन एक्स है इसको लेफ्ट हैंड साइड में लाएँ, और ये डी एक्स हो गया। यहाँ पे माइनस सेकेंट स्क्वायर वाई और ये जो टेन वाई है इसको राइट हैंड साइड में लेंगे। अब वेरिएबल हमारा सेपरेट हो गया। अब जब वेरिएबल सेपरेट हो गया, अब दोनों साइड इसको तुम इंटीग्रेट कर दो। लेफ्ट हैंड साइड को एक्स के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर दो और राइट हैंड साइड को वाई के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर दो। ऐसा करने से सॉल्यूशन आ जाएगा, ठीक है। ऐसे कर दिया हमने। अब बताओ क्या करेंगे, तो बहुत सिंपल है। टेन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, सेकेंट स्क्वायर एक्स जो न्यूमरेटर में लिखा हुआ है, तो क्या हो जाएगा, लॉग मॉड टेन एक्स हो जाएगा ये। फिर टेन वाई का डेरिवेटिव क्या होता है, सेकेंट स्क्वायर वाई, न्यूमरेटर में लिखा है, तो यहाँ पे लॉग मॉड टेन वाई ऐसे हो गया। और लास्ट में क्या करेंगे, एक सी ऐड कर देंगे।
c add कर दिया। अच्छा अब एक बात है कि तुम चाहो तो सी भी ऐड कर सकते हो, तुम चाहो तो लॉग मॉड सी भी ऐड कर सकते हो। हमें कांस्टेंट ऐड करना है ना, तो करो क्या कि कांस्टेंट ऐड करना है तो सी कांस्टेंट है तो लॉग मॉड सी भी कांस्टेंट है, तो लॉग भी, लॉग मॉड सी भी तुम ऐड कर सकते हो। अब तुम बोलोगे कि इसमें लॉग क्यों कर दिया, सी ही क्यों नहीं ऐड किया, तो सी भी ऐड कर लो, कोई एग्जैक्टली कोई फर्क नहीं पड़ता है, दोनों केस में आंसर आ जाएगा। यहाँ पे तुम सी भी लिख सकते हो, लॉग इसलिए ले लिया कि इधर भी लॉग है यहाँ भी लॉग है, एक टर्म बच रहा था तो कांस्टेंट भी लॉग में ले लिया, बट ऐसा कुछ है नहीं कि अगर तुमने सी डाला तो आंसर गलत हो जाएगा, कुछ भी नहीं होगा। हमें कांस्टेंट ऐड करना है तो कांस्टेंट में सी लिखें या लॉग सी लिखें, बात तो बराबर ही है। इसको लेके आए लेफ्ट हैंड साइड में तो क्या हो जाएगा, log mod tan x plus log mod tan y is equals to log mod c, ऐसे हो गया। अब यहाँ पे लॉग प्लस में क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट में आ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, tan x into tan y क्या हो जाएगा, लॉग ऑफ मॉड सी, ऐसे हो जाएगा। अब चाहो तो तुम दोनों साइड से लॉग फंक्शन हटा सकते हो, तो क्या हो जाएगा ये tan x is equals to mod c. अब जैसे हमने पढ़ा है ना, मॉड एक्स अगर मॉड वाई के इक्वल होता है तो एक्स का वैल्यू क्या होता है, प्लस माइनस वाई, या वाई का वैल्यू प्लस माइनस एक्स। तो यहाँ से क्या होगा, tan x into tan y क्या हो जाएगा, is equals to plus minus c. फिर प्लस माइनस सी भी कांस्टेंट है तो उसको फिर सी बोल सकते हो, तो यहाँ पे ऐसे आ जाएगा tan x into tan y is equals to c, ठीक है ना। ये भी आंसर हो गया, ऐसे भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, ये भी आंसर हो गया। यहाँ भी आंसर यहाँ भी दे सकते हो, ये भी आंसर हो गया, ये भी आंसर इस फॉर्म में यहाँ भी आंसर लिख सकते हो, ये भी आंसर हो गया, सारे आंसर हो गए। ठीक है, तो हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट। अब सेकंड पार्ट में आते हैं। सेकंड पार्ट में क्या दे रखा है, e to the power x root under one minus y square d x plus क्या है, y upon x d y is equals to zero, ऐसे दे रखा है ना। क्या करेंगे, वेरिएबल सेपरेट करेंगे। पहले तो हमने ऐसे लिख लिया one minus y square d x is equals to minus y upon x d y, ऐसे लिख लिया। अब ऐसा लिखने के बाद क्या है कि ये वाला जो x है ना, इस x को तुम लेफ्ट हैंड साइड में ले आओ और इसको तुम राइट हैंड साइड में भेज दो, तो क्या हो जाएगा, वेरिएबल सेपरेट हो जाएगा, डी एक्स हो गया, और यहाँ क्या हो जाएगा, minus y upon root under one minus y square d y. देख लो लेफ्ट हैंड साइड में सारे एक्स वेरिएबल आ गए, राइट हैंड साइड में सारे वाई वेरिएबल आ गए। अब इसके बाद तुम क्या करोगे, इंटीग्रेट करोगे, x e to the power x d x दोनों साइड इंटीग्रेट करोगे, minus y root under one minus y square d y. अब ये जो हमारा क्वेश्चन है ना, ये इंटीग्रल में कन्वर्ट हो गया। लेफ्ट हैंड साइड में क्या होगा, साफ साफ पता चला है इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स लगेगा, जिसमें फर्स्ट फंक्शन हमारा क्या होगा, फर्स्ट फंक्शन एक्स हो जाएगा और सेकंड फंक्शन क्या हो जाएगा, e to the power x. तो इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स में क्या करते हैं, फर्स्ट फंक्शन को छोड़ दिया, सेकंड फंक्शन को इंटीग्रेट किया, माइनस जिसे छोड़ा था उसे डिफ्रेंशिएट किया, एक्स को छोड़ा था ना तो एक्स को एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया, जिसे इंटीग्रेट किया था उसको दोबारा इंटीग्रेट किया, होल को इंटीग्रेट किया, ये तो हो गया। राइट हैंड साइड में क्या किया हमने, वन ऐड किया और वन सब्ट्रैक्ट किया, ऐसे कर लिया। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, x e to the power x minus इसका इंटीग्रल क्या होगा, ये डेरिवेटिव क्या होगा वन, और e to the power x का इंटीग्रल क्या होगा, e to the power x d x. इसको हमने अलग कर लिया, one minus y square upon one minus y square minus one upon root under one minus y square d y. तो यहाँ से हमें क्या मिला, x e to the power x minus e to the power x is equals to, ये पावर वन है, यहाँ पे पावर क्या है वन अपॉन टू, तो क्या हो जाएगा वन माइनस वाई स्क्वायर पे power one minus one upon two minus ये क्या हो जाएगा one upon root under one minus y square d y. तुम यहाँ से e to the power x common ले लो तो क्या आ जाएगा एक्स माइनस वन, और यहाँ क्या हो गया वन माइनस वाई स्क्वायर पे पावर क्या हो जाएगा वन बाई टू, अलग अलग भी कर लिया डी वाई माइनस ये क्या हो जाएगा one upon root under one minus y square d y, ऐसे हो गया ना। अब क्या करोगे, अब फॉर्मूला लगेगा। अब इसमें तुम, अच्छा ये मैंने ना थोड़ा कैलकुलेटिव कर दिया, ये इंटीग्रल को ना मैंने थोड़ा लेंथी कर दिया। यहाँ पे अगर तुमने वन माइनस वाई स्क्वायर को अगर तुमने टी माना होता ना तो क्वेश्चन ज़्यादा इजीली सॉल्व हो जाता। मैंने इसको प्लस वन और माइनस वन के ना थोड़ा कैलकुलेटिव कर दिया। यहाँ पे अगर तुम क्या करोगे कि वन माइनस वाई स्क्वायर को टी मान लोगे तो क्वेश्चन जो है ना ज़्यादा ईजिली सॉल्व हो जाएगा, बट कोई नहीं, मैंने कर दिया तो अब इसी को सॉल्व करेंगे। तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, ये root under one minus y square d y minus one upon root under one minus y square d y. अब ये दोनों तो इंटीग्रल हमारा स्टैंडर्ड इंटीग्रल है, दोनों इंटीग्रल क्या हमारा स्टैंडर्ड इंटीग्रल है, ये भी इंटीग्रल स्टैंडर्ड है और ये भी इंटीग्रल स्टैंडर्ड है। बच्चों इसका फॉर्मेट क्या आ गया, ये किस फॉर्म का है, ये तो हो गया root under a square minus x square के फॉर्मेट का आ गया। इसका फॉर्म क्या होता है integral, ये होता है one upon two x root under a square minus x square plus a square by two sine inverse x upon a plus का सी। और ये वाला जो इंटीग्रल है ये किस फॉर्मेट का आ गया, मतलब ये वाला one upon root under one minus y square d y, ये तो बहुत सिंपल है, ये तो साइन इनवर्स वाई हो जाएगा, ठीक है ना। तो बस सॉल्व करते हैं। तो हमारे पास क्या अभी तक हुआ है, यहाँ पे हमें क्या मिला, e to the power x x minus one is equals to, इसका क्या होता है one upon two x, x की जगह क्या है वाई, फिर रूट अंडर क्या होता है a square minus x square, तो ए की जगह क्या है वन, तो a square minus x square, x की जगह वाई है, plus a square by two, तो वन बाई टू, और ये क्या होगा sine inverse x upon a, तो साइन इनवर्स वाई ए का काम कर रहा है, ठीक है, ये तो हो गया माइनस, ये तो हमारा बहुत सिंपल है साइन इनवर्स वाई प्लस का सी। तो हमें क्या मिल गया e to the power x x minus one is equals to one upon two y root under one minus y square plus one upon two sine inverse y minus sine inverse y. तो half sine inverse y and minus sine inverse y, मतलब तुम इसको ऐसे समझ लो कि one upon two x minus x क्या होगा माइनस एक्स अपॉन टू, तो one upon two y root under one minus y square, ये minus one upon two sine inverse y होगा, ऐसे हो जाएगा ना। तो ठीक है, अब इसमें तुम चाहो तो काम क्या कर सकते हो कि राइट हैंड साइड से एक कांस्टेंट ऐड कर देंगे, ये टू कॉमन लेके लेफ्ट हैंड साइड में ले आओ तो two e to the power x x minus one is equals to क्या होगा y root under one minus y square minus sine inverse y plus का, अब यहाँ पे लोगे लेफ्ट हैंड साइड में तो ये क्या हो जाएगा सी बाई टू, ये सी बाई टू हो जाएगा, सॉरी सी बाई टू नहीं टू सी हो जाएगा, तो टू सी को फिर सी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है ना। ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा आंसर आ गया वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में ये क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अभी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में अभी वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म पे ही कुछ क्वेश्चंस और सॉल्व करेंगे, फिर आएंगे हम लोग नेक्स्ट फॉर्म में। ओके।